Hello friends, welcome back to another blog. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, अपनी स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो ये मॉर्निंग सिक्स बजे का टाइम है और मैं आपको बाहर का नज़ारा दिखा रही हूँ। अब तो छः बजे खूब अच्छा खासा उजाला हो जाता है और मैं यहाँ पर आ गई हूँ अपने जो पर्सनल काम करने होते हैं मॉर्निंग में, वो जैसे कि टूथपेस्ट वगैरह और पानी पीना, ये सारे काम करा ही हूँ। और मैंने उठा लिया है अपनी कॉपी किताब, अपने अस्त्र शस्त्र है ना। <laughs> हमारे अस्त्र शस्त्र तो अभी यही हैं, कॉपियाँ और पेन वगैरह तो मैंने उठा लिए हैं और मैं अभी आ गई हूँ अंदर रूम में। और अभी मैं अंदर रूम में स्टडी करूँगी क्योंकि बाहर मम्मी काम कर रही हैं, क्योंकि सुबह छः बजे नॉर्मली वही काम का भी टाइम हो जाता है। तो यहाँ पर कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं हो, यहाँ पर मैं अभी स्टडी करूँगी। और फ्रेंड्स अभी मॉर्निंग में मैं कर रही हूँ C D P C D P की क्लास ले रही हूँ और दो लेक्चर लूँगी मैं। और फ्रेंड्स एक कमेंट आया था मेरे पास, तो वो सिस्टर बोल रही थी कि मैं भी एस टेट की प्रिपरेशन कर रही हूँ, बट मैं शेड्यूल नहीं बना पा रही हूँ कि मैं स्टडी कैसे करूँ। तो फ्रेंड्स मैं आपको सिस्टर बोलूँगी कि आप एस टेट की तैयारी करना चाहती हैं बट आप शेड्यूल नहीं बना पा रही हैं, मन नहीं लगता है, तो आप जितने बजे उठती हैं तो आप उससे एक घंटा पहले उठिए, या फिर जिस टाइम आपको समय मिले, दिन में, दोपहर में, शाम को, इवनिंग में, मॉर्निंग में, जब भी आपको समय मिले उस टाइम पे आप वो वाला सब्जेक्ट उठाइए जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, आपके लिए इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हो, आप उस सब्जेक्ट को उठाइएगा। आपके पास अगर एक घंटा है तो आप एक घंटे उसे रीड करिएगा, अगर दो घंटा है तो आप दो घंटे उसे पढ़िएगा। आप ये ऐसा पाँच दिन करिएगा, पाँच दिन के बाद आपका ऑटोमेटिक मन लगने लगेगा और आपको स्टडी में इंटरेस्ट आने लगेगा। एंड पाँच दिन बाद जब आपको इंटरेस्ट आने लगे उसके बाद आप पर डे का एक छोटा छोटा टारगेट देना स्टार्ट कीजिए अपने आप को, जैसे कि एक दिन में आपको एक सब्जेक्ट का ये वाला टॉपिक आपको क्लियर करना है। इस तरीके से आप जब छोटे छोटे टारगेट अचीव करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी होगी तो और कॉन्फिडेंस हाई होगा, तो आप ऑटोमेटिक अपनी स्टडी कर पाओगी और शेड्यूल भी बना पाओगी। I hope मैं आपकी कुछ मदद कर पाई होंगी, है ना। तो चलो फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं अपने ब्लॉग की तरफ। और पौने नौ के करीबन का ये टाइम है और मैं उठ गई थी चाय नाश्ता करने के लिए। और उसके बाद अभी मैं सब्ज़ी बना रही हूँ लंच के लिए। अभी तो मैं कट कर रही हूँ, अब मैं लंच प्रिपेयर कर लूँगी जिस जिसकी मैंने वीडियो शूट नहीं की है, अदरवाइज़ बहुत बड़ा ब्लॉग हो जाता और वही सारी चीज़ें हैं ना। तो मैं भी नहा धो कर के फ्री होकर के आ गई हूँ और ये आफ्टरनून का समय है और आज मैं कर रही हूँ अपने स्टडी टेबल को साफ़, क्योंकि जहाँ हम बैठ कर के स्टडी करते हैं अगर वही चीज़ अगर साफ़ सुथरी नहीं होगी तो हमारा मन भी अच्छा नहीं होता है। एक बार आप लोग अपने जहाँ बैठ कर के स्टडी करते हैं उस जगह को, उस प्लेस को साफ़ करके देखिएगा, फिर देखो कितनी अच्छी।
पॉजिटिव थिंकिंग आती है और आपका बहुत ही ज़्यादा मन लगेगा स्टडी करने में। तो फ्रेंड्स, आज मैंने टारगेट लिया है कि अपनी स्टडी टेबल को थोड़ा सा सजाऊंगी। तो सजाना क्या है देखते हैं क्या करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी सीक्वेंस नोटबुक और बुक्स वगैरह अलग कर दी हैं। और वैसे तो मैंने नोटबुक पे ज़्यादातर लिख रखा है सब्जेक्ट, एक तो नोटबुक थी जिस पर मैंने सब्जेक्ट नहीं लिखा है, एस टेट के लिए मैंने कुछ नोटबुक बढ़ाई हैं, कुछ न्यू बनाई हैं, तो इस वजह से तो मैंने उस पर भी आज लिख दिया हाथों लगे। और ये फेरी लाइट जो दिवाली की होती है, दिवाली पे हम यूज़ करते हैं, उसके बाद हम रख देते हैं एक तरफ। और इसका मैं यूज़ कर रही हूँ स्टडी टेबल पर इधर लगाऊंगी, जिससे कि जब भी मैं स्टडी करूँ इसे जलाऊंगी तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से छोटी सी मैं ज़्यादा <laughs> कुछ नहीं कर रही हूँ, बस इसी तरीके से थोड़ा सा साफ़ सुथरा कर लूँगी ना, उसी से बहुत ही अच्छा सा और एकदम से चेंज चेंज सा लगेगा। तो हमें छोटे मोटे से चेंजेस करते रहने चाहिए, इससे पढ़ाई के साथ साथ, और जैसे कि आपका मन भी खुश रहे। एंड फ्रेंड, ये ओवरऑल लुक है जिसे मैं लाइट ऑफ करके दिखा रही हूँ, तो आप लोग बताना कैसा लग रहा है, है ना। लाइट ऑफ करने के बाद भी कितनी लाइट है। और फ्रेंड्स, अब मैं सोची हूँ चलो अब थोड़ा सा मैंने सजा लिया है अपने रूम को, अपने स्टडी टेबल को, तो चलो अब थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। यहाँ पर जो दीवान बेड रहता था मैंने वो भी हटा दिया है, क्योंकि अब गर्मियों का टाइम आ रहा है और हम कंफर्टेबल पोजीशन में बैठेंगे तो हमें नींद आने लगेगी, तो इस वजह से मैंने जो दीवान बेड था वो हटा दिया है इस जगह से, और यहाँ पर रख लिया है मैंने स्टूल। चेयर भी नहीं रखी है क्योंकि चेयर पे हमें पीछे से सहारा मिलता है बैक पे, तो नींद आने के चांसेस हैं, इस वजह से मैंने स्टूल ले लिया है जिसमें मेरे को नींद नहीं आएगी। एंड थोड़ा सा रूम का लुक भी चेंज हो गया है, तो इससे बहुत ही अच्छा लगता है। इससे थोड़ा थोड़ा सा हमें चेंजेस करते रहने चाहिए, अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैं अभी पढ़ रही हूँ साइंस, साइंस में पढ़ रही हूँ मैं बायोलॉजी। एंड पता है आप लोगों को फ्रेंड्स, मैं ना अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो अभी मैं आफ्टरनून में कर रही हूँ, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा रोक रोक करके करनी पड़ रही है, क्योंकि इतना ज़्यादा शोर शराबा आ रहा है, गाड़ियों की आवाज़, हॉर्न की आवाज़, इस वजह से मुझे रोकनी पड़ रही है। खैर छोड़िए, फिर दिन में मुझे चुटर पुटर वाली भूख लग गई, तो वाटरमेलन रखा हुआ था तो मैंने वो ले लिया। और गर्मियों का टाइम है तो हमें वाटरमेलन हुआ, खीरा हुआ, इस तरीके की चीज़ें हमें ले लेनी चाहिए, इससे डिहाइड्रेशन की दिक्कत नहीं होती है, शरीर में कमी नहीं आती है पानी की। तो ऐसी चीज़ें हमें गर्मियों में खानी चाहिए। और उसके बाद मैं थोड़ा सा रेस्ट करके और अब आ गई हूँ स्टडी करने, और अभी भी मैं पढ़ रही हूँ साइंस। तो आज मैंने साइंस की तीन क्लास ली हैं, क्योंकि मेरी क्लास हैं पेंडिंग में थी, तो मैंने सोचा कि चलो अपना कवर करते हैं और जल्दी जल्दी से हम अपने सब्जेक्टों को कंप्लीट करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे साथ स्टडी करना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। और फ्रेंड्स, आप मैंने बहुत छोटा सा आज ब्लॉग बनाया है, I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर छोटा सा भी कुछ भी आपको ब्लॉग में अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।